हाई गाइज इस वीडियो में हम लोग एक स्ट्रिंग को दूसरी स्ट्रिंग में कॉपी करने का प्रोग्राम देखेंगे यह लर्ण करेंगे कि किस तरह से स्ट्रिंग को कॉपी किया जाता है इसके लिए हम लोग लाइब्रेरी फंक्शन यूज करेंगे स्ट्रिंग.h header फाइल का strcpy फंक्शन तो आईए देखते हैं इसे प्रोग्राम में तो देखें स्ट्रिंग.h को हम ने इंक्लूड कराया बेसिक इंप्ट आप्ट के लिए स्ट्रिंग.h को हम इंप्ट करा रहे हैं ताकि strcpy को हम यूज कर सके हैं यानि मैं यहां पर comment में लिख दे रहा हूं strcpy function is used to copy a string and it is declared in string.h5 ओके लिए सबसे पहले हमने दो करेक्टर टाइप के रहे बनाए पहला बनाए str1 साइज रख दिया 30 दूसरा बनाए str2 इसका साइज रख दिया 40 जुरूरी नहीं कि 30-40 रखो जो भी आपकी मर्ज़े वह आप साइज रख सकते हो now first of all हमने strcpy function call किया पहला argument हमें पास करना है वो character array जिसमें string हमें copy करने है and दूसरा argument होएगा वो string जो हमें character array में store करवानी है जैसे यहाँ पे str1 में क्या store हो जाएगा तरुन वर्मा मतलब तरुन वर्मा की जो value हो किसमें आ जाएगे अपने पास str1 में इसी इतुर्श मुझे str1 की value को copy करना है किसमे str2 में तो हम क्या लिखेंगे strcpy सोर्स करेक्टर एरे स्ट्टिनेशन ग्रेक्टर एरे जहां पर value राइच करनी है अपने को वो है str2 और किसकी वैल्यों को राइट करने है str1 की str1 में हमने अल्रेडी क्या रखा है तरुन वर्मा अब str2 में str1 को राइट किया that means str2 में भी क्या जाएगा हमारे पास तरुन वर्मा ओके इसका मतलब हो क्या इससे क्या हो रहा है str1 जो है str2 में copy हो गई है दोनों की str1 को भी हमने पहले print करा के देख लिया and str2 को भी हमने print करा के देख लिया तो दोनों के content से माने चाहिए कि str2 में भी क्या copy कर रखा है हमने str1 का मान आईए इसे run करा के देखते है output आना चाहिए str1 इस तरुन वर्मा str2 इस तरुन वर्मा यह देखिए गाईज ओके गाईज ओप सो string copy करने का जो काम है strcpy function के थ्रू आप लोगों को समझ में आया होगा continuously आप मेरे video lectures update पाने के लिए channel को please subscribe कीचे thanks for watching this video guys